सलाम अलैकुम, सत श्री अकाल, नमस्कार। <clears throat> दोस्तों, आज हम जो रेमेडी के बारे में बात करने वाले हैं वो ऐसी महिला का है जो बहुत दुबली पतली रहती है, बहुत माइल्ड रहते हैं, माइल्ड एंड डेलिकेट। ये ड्रग है IGNATIA. ये पर्सन कैसी रहती है? वेरी हाइपर सेंसिटिव पर्सनालिटी, जो थोड़ी सी भी बात को बर्दाश्त नहीं कर सकते, बहुत नर्वस रहते हैं और उसका मूड जो रहता है बहुत चेंजेबल रहता है। एक टाइम बहुत ही खुश तो दूसरी टाइम बहुत ही सैड, जिसको बोलते हैं हिस्टेरिकल टेम्परामेंट। थोड़ी सी भी बात हो गई तो वो इतनी हद तक पहुंच जाती है सेंसिटिविटी उसकी कि वो फेंट भी हो सकती है। So she is a she has a hysterical temperament. Also she has a contradictory state. जैसे कि सपोज उसको एनल बर्निंग pain हो रहा है बट उसका स्टूल रहता है सॉफ्ट, जैसे नॉर्मली हार्ड स्टूल में बर्निंग होना चाहिए, बट इसका कॉन्ट्रडिक्टरी स्टेट है, that means burning with soft stool. So ये पर्सन्स के अंदर ये contradictory states is at the highest level. She is an exhibitionist. उसमें उसको सब चीज़ बढ़ा चढ़ा के दिखाने में बहुत मज़ा आता है। She wants to exhibit हर चीज़, हर चीज़ बहुत बढ़ चढ़ के बोलना, बढ़ चढ़ के दिखाना, ये उसका पर्सनालिटी है। But she is very intelligent. उसका थिंकिंग बहुत और ग्रास्प बहुत क्विक है और उतना एग्जीक्यूट भी इतना जल्दी करती है। जैसा क्विक थिंकिंग है वैसा एग्जीक्यूशन भी इतना ही अच्छा है। बट उसको अकेले में अच्छा लगता है, जस्ट लाइक नेट्रम म्यूर। अभी ये पर्सन में एक बहुत खास सिम्टम है, वो है इनवॉलंटरी साइंग, मतलब आहें भरना ऐसे, which is called involuntary sighing. Now दोस्तों, हम ये सोरोसाइकोटिक ट्यूबरकुलर मायाज्म में फिट होता है ये पर्सनालिटी। और दोस्तों, हमारे ऑनलाइन अपॉइंटमेंट्स अगर आप चाहे तो nine three zero seven nine six five six one eight पे कांटेक्ट कर सकते हैं। और दूसरा नंबर है seven six two zero five nine two eight four seven. हम mumbai में first Sunday of every month practice करते हैं और बाकी टाइम महाराष्ट्र, nagpur महाराष्ट्र में रहते हैं। हमारी बुक्स अमेज़ॉन पे अवेलेबल है, जो आप बाय कर सकते हो। अभी ये पर्सन हो गया IGNATIA का। How does she become a patient? उसका एक खास है, कोई भी चीज़ उसको कॉन्ट्रडिक्ट किए, उसके खिलाफ गए, या उसने बहुत बैड न्यूज़ सुना, उसको बहुत दुख हुआ, या उसका इमोशन सप्रेस हुआ फॉर एनी रीज़न, या और शी हैज़ डिसअपॉइंटेड love, ये सब इंस्टेंसेस वो उसको बदल देती है IGNATIA पेशेंट में। अब IGNATIA पेशेंट का मेंटल uh, स्टेट कैसा रहेगा? She is again very sad, brooding, constant brooding, वही बात के ऊपर बार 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 सोचना और वही बात सोचते रहना। शी इज़ वेरी इंडिफरेंट, किसी से मिलना जुलना उसको पसंद नहीं है, बहुत ज़्यादा झगड़ा करना पसंद है, बात बात पे बुरा लग जाता है, बहुत ही इम्पेशेंट है ये उसके। और जैसे मैंने बताया कॉन्ट्रडिक्टरी complaints, जैसे मैंने बताया कि <clears throat> सपोज उसको बर्निंग हो रही, एनल बर्निंग हो रही और सॉफ्ट स्टूल हो रहा, तो ये कॉन्ट्रडिक्टरी कंप्लेन हो गई। दूसरा है कॉन्सलेशन एग्रेवेशन, मतलब उसको आप समझाने जाओ कि नहीं ये बात गलत है, ये है, आप सहानुभूति दो, जो उसको बिल्कुल पसंद नहीं है, उसको एग्रवेट करता है। दूसरी एक खास फिजिकल प्रॉब्लम है, उसको pain होता है, but pain in small spots, एक एक जगह पे उसको pain होता है, just like kali bi. <clears throat> IGNATIA basically a female remedy, तो उसके मेंसेस है बहुत जल्दी आना, बहुत प्रोफ्यूज, बहुत ज़्यादा जाता है, colour is black and very offensive, बहुत ज़्यादा ऑफेंसिव रहता है। ये IGNATIA पेशेंट है और बेसिकली ये फिट होते हैं हिस्टेरिकल गर्ल्स में <clears throat> और ऐसे नहीं है कि अपन मेन में नहीं दे सकते, पर this is preferably a female remedy. अभी वो कौन सी चीज़ से उसको तकलीफदायक है, एग्रेवेशन किस चीज़ से होता है? एक तो उसका इमोशन सप्रेस किया हुआ है, जैसे ग्रीफ है, एंगर है, ये टच, उसको कोई टच करे तो ज़रा भी अच्छा नहीं लगता। मेंसेस के टाइम उसको एग्रेवेशन होता है हर कंप्लेन का, और अच्छा लगता है उसको वार्मथ से, हीट से और हार्ड प्रेशर, वॉकिंग, ये सब चीज़ों से उसको आराम मिलता है। So friends, I I feel that IGNATIA is a very, uh, sup-, uh, superior medicine and IGNATIA is the acute of Natrum mur. So आप हमेशा याद रखिए ये ड्रग को और <clears throat> हमेशा आप प्रिस्क्राइब करें तो आपके होम्योपैथ से पूछ के प्रिस्क्राइब करिए। Thank you.